दोस्तों, आज के वीडियो में हम ITI first year electrician theory के कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चनों के बारे में बात करेंगे। दोस्तों, हमने चैप्टर फर्स्ट और चैप्टर सेकंड की वीडियो यूट्यूब पर अपलोड कर दिया है। अगर आपने अभी तक उन वीडियो को नहीं देखा है तो मैं उन वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से उन्हें वॉच कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों, आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साधारणतः कैलिपर निम्न धातु के बनाए जाते हैं। दोस्तों, आपको बताना है कि जो साधारण कैलिपर होते हैं वो किस धातु के बनाए जाते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर है माइल्ड स्टील। आप यहाँ सी नंबर पर देख सकते हैं माइल्ड स्टील। तो जो हमारा साधारण कैलिपर होता है दोस्तों, वो माइल्ड स्टील का बनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साधारणतः कैलिपर का साइज होता है। दोस्तों, आपको बताना है कि जो साधारण कैलिपर होता है उसका साइज क्या होता है। तो इसका करेक्ट आंसर है दोस्तों, रिवेट के सेंटर से नोक तक की लंबाई। आप यहाँ पर सी नंबर वाले ऑप्शन पर देख सकते हैं। तो हमारा करेक्ट आंसर है दोस्तों, रिवेट के सेंटर से नोक तक की लंबाई। दोस्तों, जो साधारण कैलिपर का साइज होता है वो रिवेट के सेंटर से नोक तक की लंबाई होता है। तो हमारा सी नंबर का जो ऑप्शन होगा वो बिल्कुल करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्प्रिंग आउटसाइड कैलिपर में दोनों टांगों के ऊपरी भाग में एक ग्रूव देकर खाली स्थान लगाया जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ए। आप यहाँ पर देख सकते हैं, हमारा जो ए नंबर का ऑप्शन है वो बिल्कुल करेक्ट है, रिंग स्प्रिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक कैलिपर जो कि तीन नामों से जाना जाता है, निम्न में से उस कैलिपर का नाम नहीं है। तो इसका करेक्ट आंसर है डिवाइडर कैलिपर। आप यहाँ पर देख सकते हैं जो हमारा डी नंबर का ऑप्शन है वो बिल्कुल करेक्ट है, डिवाइडर कैलिपर। दोस्तों, यहाँ पर कैलिपर का नाम नहीं है तो यहाँ पर डिवाइडर कैलिपर नहीं है। तो हमारा जो डी नंबर का ऑप्शन होगा वो बिल्कुल करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हैमर का आकार खालिस्तान के विवरण द्वारा दिया जाता है। दोस्तों, आपको बताना है कि जो हैमर का आकार होता है वो किस विवरण के कारण दिया जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर है हैमर का भार। दोस्तों, हैमर के भार के कारण हैमर के आकार का विवरण दिया जाता है। तो हमारा जो सी नंबर का ऑप्शन होगा वो बिल्कुल करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हैमर के लिए निम्न में से कौन सी धातु प्रयोग की जाती है। दोस्तों, आपको बताना है कि हैमर बनाने के लिए किस धातु का प्रयोग किया जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर है लो कार्बन स्टील। आप यहाँ पर देख सकते हैं जो हमारा बी नंबर का ऑप्शन है वो बिल्कुल करेक्ट है, लो कार्बन स्टील। दोस्तों, हैमर के लिए लो कार्बन स्टील का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीट के किनारे मोड़ने के लिए किस हैमर का प्रयोग करेंगे। दोस्तों, आपको बताना है कि सीट के जो किनारे होते हैं उसे मोड़ने के लिए आप किस हैमर का प्रयोग करेंगे। तो इसका करेक्ट आंसर है क्रॉस पिन हैमर। आप यहाँ पर देख सकते हैं जो हमारा बी नंबर का ऑप्शन है वो बिल्कुल करेक्ट है। दोस्तों, सीट के किनारे मोड़ने के लिए हमें क्रॉस पिन हैमर का प्रयोग करना चाहिए। तो हमारा जो बी नंबर का ऑप्शन होगा वो बिल्कुल करेक्ट होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हैमर के फेस को फैलने से बचाने के लिए निम्न में से कौन सा उपाय करते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है फेस व पिन को हार्ड व टेम्पर करते हैं। तो हमारा जो बी नंबर का ऑप्शन होगा वो बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हैमर के ऊपरी भाग को पिन तथा निचले भाग को फेस कहते हैं, इन दोनों के बीच के भाग को क्या कहते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है बी, आप यहाँ पर देख सकते हैं पोस्ट। हमारा जो बी नंबर का ऑप्शन होगा वो बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हैंडल आई होल से बाहर ना निकले इसलिए इसमें वेज ठोंक दी जाती है तथा आई होल को निम्न आकार का बनाया जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ए, आप यहाँ पर देख सकते हैं जो हमारे ए नंबर का ऑप्शन है वो बिल्कुल करेक्ट है, अंडाकार। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, बॉल पिन हैमर रिवेटिंग के काम आता है। तो सीट के किनारे मोड़ने के लिए निम्न में से कौन सा हैमर प्रयोग किया जाता है? दोस्तों इससे ऊपर वाले क्वेश्चन में भी हमने पढ़ा था कि सीट के किनारे मोड़ने के लिए हम किस हैमर का प्रयोग करते हैं, तो वहाँ पर भी हमने क्रॉस पिन हैमर का प्रयोग किया था। तो यहाँ पर भी हम क्रॉस पिन हैमर का प्रयोग करेंगे, तो हमारा जो सी नंबर का ऑप्शन होगा वो बिल्कुल करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पिन हैमर का एक भाग होता है, पिन के कई अलग अलग प्रकार हैं, निम्न में से कौन सा एक पिन का आकार नहीं है? तो आपको वो करेक्ट आंसर बताना है दोस्तों। तो इसका करेक्ट आंसर है बैंड पिन। आप यहाँ पर देख सकते हैं जो हमारा बैंड पिन है वो पिन का आकार नहीं है, तो हमारा जो डी नंबर का ऑप्शन होगा वो बिल्कुल करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मार्किंग कार्य के लिए electrician द्वारा प्रयुक्त हैमर का भार होता है। दोस्तों आपको बताना है कि मार्किंग कार्य के लिए जो electrician हैमर यूज़ करते हैं उसका भार क्या होता है, तो उसका भार होता है दोस्तों ढाई सौ ग्राम। आप यहाँ पर देख सकते हैं टू फिफ्टी, जो हमारा बी नंबर का ऑप्शन है वो बिल्कुल करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हैमर का वह प्रकार जिसका वजन तीन से नौ किलोग्राम तथा जिसमें लकड़ी का लंबा हत्था लगा होता है जो कि फोर्ज शॉप में प्रयोग किया जाता है उसे खालिस्तान कहते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर है स्लेज हैमर। आप यहाँ पर बी नंबर वाला ऑप्शन दे सकते हैं, स्लेज हैमर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फोर्ज शॉप में प्रयुक्त हैमर एक से दो किलोग्राम वजन के होते हैं तथा छोटे काठ हत्थे होते हैं, इसे खालिस्तान कहते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर है स्लेज हैमर। आप यहाँ पर देख सकते हैं इसे भी हम स्लेज हैमर कहते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धातु चादर कार्य में किस हैमर का प्रयोग होता है? दोस्तों आपको बताना है कि धातु चादर कार्य में किस हैमर का प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर हम मृदु हैमर का प्रयोग करेंगे, तो जो हमारा डी नंबर का ऑप्शन होगा वो बिल्कुल करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हैमर में पिन का क्या प्रयोग है? दोस्तों आपको बताना है कि हैमर में पिन का क्या प्रयोग है। दोस्तों यहाँ पर पिन का मतलब है क्रॉस पिन, स्ट्रेट पिन और बॉल पिन। तो दोस्तों यहाँ पर बताना है कि हैमर में पिन का क्या प्रयोग है। तो इसका करेक्ट आंसर है बी। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो हमारा बी नंबर का ऑप्शन है वो बिल्कुल करेक्ट है। यह आकार देने और बनाने में प्रयोग होता है, तो हमारा जो बी नंबर का ऑप्शन है वो बिल्कुल करेक्ट है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारी कार्यों के लिए अधिकतर कितने किलोग्राम तक का हैमर प्रयोग किया जा सकता है? दोस्तों आपको बताना है कि भारी कार्यों के लिए अधिकतर कितने किलोग्राम तक के हैमर का प्रयोग किया जा सकता है। तो इसका करेक्ट आंसर है डी। आप यहाँ पर देख सकते हैं जो हमारा डी नंबर का ऑप्शन है बिल्कुल करेक्ट है, डेढ़ किलोग्राम, 1.5 किलोग्राम। तो हमारा जो डी नंबर का ऑप्शन होगा वो बिल्कुल करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस हैमर का प्रयोग भारी फोर्जिंग कार्य में किया जाता है? दोस्तों आपको बताना है कि किस हैमर का प्रयोग भारी फोर्जिंग कार्य में किया जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर है दोस्तों स्लेज हैमर। आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों जो हमारा बी नंबर का ऑप्शन है वो बिल्कुल करेक्ट है। स्लेज हैमर का प्रयोग भारी फोर्जिंग कार्य में किया जाता है। तो हमारा जो बी नंबर का ऑप्शन होगा वो बिल्कुल करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साधारणतः वाइस में स्पेंडल में निम्न प्रकार की चूड़ियाँ होती हैं। तो आपको बताना है दोस्तों कि किस प्रकार की चूड़ियाँ होती हैं। तो इसका करेक्ट आंसर है स्क्वायर चूड़ी। आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों जो हमारी साधारण वाइस के स्पेंडल में स्क्वायर चूड़ियाँ होती हैं। तो हमारा जो सी नंबर का ऑप्शन होगा वो बिल्कुल करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वाइस क्लैंप अथवा सॉफ्ट जॉ निम्न धातु के बने होते हैं। दोस्तों आपको बताना है कि ये किस धातु के बने होते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर है एल्यूमिनियम। आप यहाँ पर ए नंबर वाले ऑप्शन पर देख सकते हैं एल्यूमिनियम। तो हमारा करेक्ट आंसर होगा एल्यूमिनियम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वॉइस का साइज निम्न से लिया जाता है। दोस्तों आपको बताना है कि जो वॉइस का साइज होता है वो किस से लिया जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर है जबड़ों की चौड़ाई। आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों वॉइस का जो साइज होता है वो हम जबड़ों की चौड़ाई से लेते हैं। तो हमारा सी नंबर का जो ऑप्शन होगा वो बिल्कुल करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जॉब को क्षैतिज तथा ऊर्ध्वाधर दोनों तलों में झुकाने के लिए निम्न वॉइस का प्रयोग करते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर है यूनिवर्सल मशीन वॉइस का। आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों जो हमारा डी नंबर का ऑप्शन होगा वो बिल्कुल करेक्ट होगा, यूनिवर्सल मशीन वॉइस का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सॉफ्ट जॉ क्यों प्रयोग किए जाते हैं? दोस्तों आपको बताना है कि सॉफ्ट जॉ क्यों प्रयोग किए जाते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर है परिष्कृत सतह की सुरक्षा के लिए। तो हमारा जो ए नंबर का ऑप्शन होगा वो बिल्कुल करेक्ट होगा। दोस्तों जो सॉफ्ट जॉ होता है वो परिष्कृत सतह की सुरक्षा के लिए प्रयोग किए जाते हैं। तो हमारा ए नंबर का ऑप्शन होगा वो बिल्कुल करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बेंच वाइस को बेंच में जिस प्रकार लगाया जाता है उसका निम्न में से क्या कारण है? तो इसका करेक्ट आंसर है अधिक लंबे जॉब को भी पकड़ा जा सके। आप यहाँ पर देख सकते हैं जो हमारा सी नंबर का ऑप्शन होगा वो बिल्कुल करेक्ट होगा। अधिक लंबे जॉब को पकड़ने के लिए हम बेंच वाइज को बेंच में लगाते हैं। तो हमारा जो सी नंबर का ऑप्शन होगा वो बिल्कुल करेक्ट होगा।
नेक्स्ट question है, आयताकार जॉब को पकड़ने के लिए साधारण बेंच वाइस प्रयोग की जाती है। बेलनाकार जॉब को पकड़ने के लिए निम्न वाइस प्रयोग की जाएगी। दोस्तों आपको बताना है कि बेलनाकार जॉब को पकड़ने के लिए किस वाइस का प्रयोग किया जाएगा। तो इसका करेक्ट आंसर है कॉम्बिनेशन बेंच वाइस। आप यहाँ पर देख सकते हैं जो हमारा डी नंबर का ऑप्शन होगा वो बिल्कुल करेक्ट होगा, कॉम्बिनेशन बेंच वाइस। दोस्तों यहाँ पर बेलनाकार जॉब को पकड़ने के लिए कॉम्बिनेशन बेंच वाइस का प्रयोग करेंगे। दोस्तों अगर आपको Free Hand Sketch में Combination plier बनाना है तो मैंने उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप उसे वहां से वॉच कर सकते हैं। नेक्स्ट question है, निम्न में से किस वाइस में कार्यखंड को क्षैतिज तथा ऊर्ध्व दोनों में से किसी भी कोण पर घुमाने की व्यवस्था है? तो इसका करेक्ट आंसर है बी। आप यहाँ पर देख सकते हैं यूनिवर्सल मशीन वाइस का। दोस्तों हमारा जो बी नंबर का ऑप्शन होगा वो बिल्कुल करेक्ट होगा। नेक्स्ट question है, तैयार माल को वाइस में पकड़ते समय खालिस्तान का प्रयोग करना चाहिए। दोस्तों आपको बताना है कि तैयार माल को वाइस में पकड़ते समय खालिस्तान का प्रयोग करना चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर है सॉफ्ट जॉ। आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों। नेक्स्ट question है, गोल पाइप व छड़ आदि को पकड़ने के लिए किस वाइस का प्रयोग किया जाता है? दोस्तों आपको बताना है कि गोल पाइप व छड़ आदि को पकड़ने के लिए किस वाइस का प्रयोग किया जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर है पाइप वाइस। आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, जो हमारा डी नंबर का ऑप्शन होगा वो बिल्कुल करेक्ट होगा, पाइप वाइस। दोस्तों गोल पाइप व छड़ आदि को पकड़ने के लिए हम पाइप वाइस का प्रयोग करते हैं। तो हमारा जो डी नंबर का ऑप्शन होगा वो बिल्कुल करेक्ट होगा। नेक्स्ट question है, चित्र में ए पार्ट का क्या नाम है? दोस्तों आपको बताना है कि जो ये पार्ट है इसका क्या नाम है। तो इसका करेक्ट आंसर है मूवेबल जॉ। आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, जो हमारा ए भाग है उसको हम मूवेबल जॉ कहते हैं। दोस्तों इस भाग को हम फिक्स्ड जॉ कहते हैं जो हमारे ए नंबर पर है, और इसे दोस्तों हम मूवेबल जॉ कहते हैं जो हमारे बी नंबर पर है। तो हमारा जो बी नंबर का ऑप्शन होगा वो बिल्कुल करेक्ट होगा, मूवेबल जॉ। नेक्स्ट question है, electrician ट्रेड में प्रयुक्त होने वाली वाइस है। दोस्तों आपको बताना है कि electrician ट्रेड में प्रयुक्त होने वाली वाइस कौन सी है। तो इसका करेक्ट आंसर है बेंच वाइस। आप यहाँ पर देख सकते हैं जो हमारा सी नंबर का ऑप्शन होगा वो बिल्कुल करेक्ट होगा। नेक्स्ट question है दोस्तों, बेंच वाइस के संदर्भ में सही कथन है। दोस्तों आपको बताना है कि बेंच वाइस के संदर्भ में कौन सा कथन सही है। तो पहला ऑप्शन दोस्तों, बेंच वाइस की बॉडी साधारणतः ढलवा लोहे की बनी होती है, तो ये बिल्कुल करेक्ट है दोस्तों। दूसरा है, वाइस का साइज जबड़े की चौड़ाई से दिया जाता है, ये भी बिल्कुल सही है दोस्तों। तीसरा है, बाजार में बेंच वाइस पचहत्तर एम एम से डेढ़ सौ एम एम तक उपलब्ध है, ये भी बिल्कुल सही है दोस्तों। तो इसका करेक्ट आंसर होगा उपरोक्त सभी। हमारा जो डी नंबर का ऑप्शन होगा वो बिल्कुल सही होगा। दोस्तों मैंने Free Hand Sketch के भी बहुत सारे वीडियो अपलोड किए हैं, अगर आपने अभी तक उन्हें नहीं देखा है तो प्लीज़ आप उन्हें भी देखें। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर और कमेंट। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, जय हिंद।